नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे धनु लगन व धनु राशि के लिए अगस्त 2024 का राशिफल। अगस्त दो अगस्त 2024 का महीना कैसा जाने वाला है धनु लगन व धनु राशि के लिए, इस बात के बारे में विचार करने से पहले मैं बता दूँ कि अगर आपका धनु लगन है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं, और अगर आपकी धनु राशि है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगस्त के माह में ग्रहों का गोचर क्या बना हुआ है। शनि महाराज तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं, जहाँ का शुभ फल देते हैं। चौथे भाव में मीन राशि के राहु हैं और माह के आरंभ में छठे भाव में गुरु व मंगल की युति होगी। छठे भाव के बाद मंगल जो आपके पंचमेश है वो सप्तम में चले जाएँगे। माह के आरंभ में जो आपके भाग्येश सूर्य हैं वो अष्टम में होंगे और 16 अगस्त के बाद वो भाग्य भाव में चले जाएँगे, जहाँ उनकी दशमेश बुध और लाभेश शुक्र के संग युति हो जाएगी। 26 अगस्त को आपके जो लाभेश शुक्र हैं वो अपनी नीच राशि कन्या में दशम में चले जाएँगे, जहाँ उनकी केतु के संग युति हो जाएगी। ये ग्रहों की स्थिति है। किसी भी माह का राशिफल हो या किसी वार्षिक राशिफल के लिए जरूरी है कि सबसे पहले हम देखें कि हम जिस राशि या लगन की चर्चा कर रहे हैं, गोचर में उस राशि या लगन के लग्नेश और दशमेश और भाग्येश कहाँ कहाँ चल रहे हैं। अगर हम लग्नेश की बात करें तो धनु लगन के लग्नेश बनते हैं देवगुरु बृहस्पति और इस समय वो चल रहे हैं छठे भाव में। ज्योतिष का एक मुख्य सिद्धांत यह है कि चाहे गोचर हो चाहे कुंडली का कोई ग्रह हो, अगर वो छठे आठवें बारहवें भाव में आ जाता है तो वो ग्रह आपको थोड़ा सा परेशानी देता है। अब आपका लग्नेश छठे भाव में है, जिसके कारण धनु लगन के जातकों को मेहनत अधिक करनी पड़ेगी। मेहनत वो कर पाएँगे, उनका पराक्रम बढ़ा रहेगा। उसका एक मेन रीजन ये है कि आपका जो शनि तृतीयेश है वो बिल्कुल सही पोजीशन पे चल रहा है और शुभ है इस समय। शनि धनु लगन व धनु राशि के लिए शुभ है और तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं, वो पाप ग्रह हैं। और मंगल जो कि पाप ग्रह हैं वो भी छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। यानी धनु लगन व धनु राशि के लिए सबसे पॉजिटिव बात कि तृतीयेश और षष्ठेश जो हैं उनके लिए पॉजिटिव बने हुए हैं, जिसके कारण उनका आत्मबल बढ़ा रहेगा और उनमें संघर्ष करने की शक्ति रहेगी। पर यह तो तय है कि जब तक देवगुरु बृहस्पति आपके छठे भाव में चलेंगे आपको किसी भी रिजल्ट के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। दशमेश की बात करें तो इस माह आपके भाग्येश बुध जो हैं, दशमेश बुध जो हैं वो भाग्य भाव में है, अच्छी पोजीशन में है। हाँ, पर जब माह का आरंभ होगा तो आप देखेंगे एक से लेकर पंद्रह अगस्त तक आपको कामों में कुछ बाधा दिखाई देगी। इस माह के राशिफल को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो एक से लेकर पंद्रह अगस्त और एक पंद्रह अगस्त से इकतीस, सोलह अगस्त से इकतीस अगस्त। अब एक से लेकर पंद्रह अगस्त तक आपके भाग्य सूर्य अष्टम में रहेंगे। भाग्येश का अष्टम में जाने का अर्थ है कि भाग्य भाव का स्वामी कमजोर हो गया, यानी आपका भाग्य कमजोर हो गया और इधर आपका लग्नेश छठे भाव में चल ही रहा है, तो यही आपके लिए थोड़ा सा संघर्ष का समय है। और गुरु जब छठे भाव में चलता है तो शत्रु आपके बढ़ाता है। वो बात अलग है कि शत्रु बिगाड़ कुछ नहीं पाएँगे क्योंकि यहाँ शनि तीसरे भाव में बैठे हैं और मंगल छठे भाव में बैठे हैं। हाँ, पर शत्रु मानसिक परेशानी दे सकते हैं। भाग्येश सूर्य जो अष्टम में आए हैं, धनु लगन व धनु राशि के वो जातक जो सरकारी नौकरी में है, वो ध्यान रखें, अपने उच्च पदाधिकारी से किसी प्रकार का विवाद हो सकता है, कोई गलतफहमी हो सकती है, कार्यस्थल पर विवाद हो सकता है। आप अगर कोई व्यापार वगैरह करते हैं तो अचानक आप पे सरकार की तरफ से कोई जुर्माना या दंड लग सकता है। ये स्थिति बनी हुई है एक से लेकर पंद्रह अगस्त तक, जब तक सूर्य अष्टम में रहेंगे। साथ ही अष्टम में सूर्य का गोचर हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। अब धनु लगन व धनु राशि के जातकों को बेसिकली प्रॉब्लम होती है, या तो उनकी टांगों में प्रॉब्लम होगी, पैरों में दर्द होगा, गठिया की संभावना होगी, विशेषकर अगर पूर्वाषाढ़ नक्षत्र है, पेट से जुड़ी प्रॉब्लम अगर उत्तराषाढ़ नक्षत्र है, और गैस वगैरह ज़्यादा बनेगी, फेफड़ों में कुछ प्रॉब्लम होगी। तो इस तरीके से आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इधर लग्नेश भी छठा चल रहा है और सूर्य भी अष्टम में चल रहे हैं। ये बात हो गई पंद्रह अगस्त तक। यानी जब माह का आरंभ होगा तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कुछ काम बन रहे हैं, लगे, लगेगा कि मेहनत थोड़ी ज़्यादा हो रही है पर रिजल्ट नहीं आ रही। अब सोलह अगस्त की बात करें, क्या सीन बनता है। सोलह अगस्त के बाद आपके भाग्य सूर्य भाग्य भाव में चले जाएंगे, यानी सोलह अगस्त के बाद आपका भाग्य स्वराशि का हो जाएगा, उसकी आपकी दशमेश बुध की संयुति हो जाएगी और उसके संग लाभेश शुक्र की भी होती है। लाभ भाव होता है हमारा इच्छा पूर्ति का भाव। इसका मतलब सोलह अगस्त से लेकर छब्बीस अगस्त तक ये सीन है कि कैरियर से जुड़ी आपकी कोई भी इच्छा पूर्ति हो सकती है। तो आप धनु लगन और धनु राशि के जातक हैं और कैरियर से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आपको लेना है अगस्त के माह में, तो वो सोलह अगस्त से छब्बीस अगस्त के बीच में लीजिए। जॉब चेंज करनी है, जॉब के बारे में कोई बात करनी है, व्यापार में किसी नए काम की शुरुआत करनी है, तो ये समय आपके लिए कैरियर के लिए अच्छा रहेगा। पर मैं फिर दोबारा कह दूं कि माह के आरंभ से लेकर पंद्रह अगस्त तक थोड़ा सा संघर्ष का समय है, काम में कुछ बाधा का अनुभव होगा, काम की गति कुछ धीमी रहेगी। आप जो प्रयास करेंगे उसके रिजल्ट आपको हो सकता है मिले, बहुत कम मात्रा में मिले और आपको लगे यार जो भी कोशिश कर रहे हैं उसके रिजल्ट आ नहीं रहे। जैसे आप कहीं जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं तो इंटरव्यू की कॉल नहीं आ रही, या आप कुछ नया करना चाह रहे हैं पर वो हो नहीं रहा। पर अगस्त के बाद सिनेरियो चेंज हो जाएगा और आपके पक्ष में आ जाएगा। दूसरी बात, ये माह आपके लिए धन के लिए शुभ रहने वाला है, क्योंकि इस माह कम से कम माह के आरंभ से लेकर छब्बीस अगस्त तक शुक्र आपके भाग्य भाव में रहेंगे, वो धन के लिए शुभ है। छठे भाव का मंगल भी शुभ है और तीसरे भाव का शनि भी शुभ है। गुरु छठे भाव में है जरूर, पर लेकिन वो भाग्य भाव को देख रहे हैं, धन भाव को देख रहे हैं, और गुरु को धन का कारक माना गया है। अगर धन का कारक ग्रह आपके धन भाव को देखेगा तो धन के लिए शुभ है। तो छब्बीस अगस्त तक अगर आपने किसी से सोचा हुआ था कि कुछ पैसा आएगा, किसी को पैसा उधार दे रखा था या कोई पैसे की डील होनी थी या सौदा होना था, तो उसमें आपको लाभ की संभावना बनती है। तो छब्बीस अगस्त तक ये माह आपके लिए धन के लिए शुभ है। लंबे समय से अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते थे तो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए वहाँ शुभ बना हुआ है। शनि और मंगल इस पोजीशन में है जो इस बात का संकेत दे रहे हैं कि अगर आप प्रॉपर्टी से जुड़ी कोई डील करते हैं तो आप फायदे में रहेंगे। अगर आप धनु लगन व धनु राशि के जातक हैं और अगस्त के माह में आपकी कोर्ट केस की डेट आती है तो कोर्ट केस की डेट के लिए ये माह आपके लिए शुभ है। पाप ग्रहों की प्रधानता है तीसरे और छठे भाव में, जिसके कारण कोर्ट केस में आपके लिए पॉजिटिव डिसीजन होने वाला है। पंचमेश मंगल की सप्तमेश बुध पर युति दृष्टि रहेगी पच्चीस अगस्त तक। तो पंचमेश और सप्तमेश का संबंध इस बात का संकेत दे रहा है कि प्रेम संबंधों के लिए समय बहुत अच्छा है। हो सकता है इस माह आप डिसाइड कर लें कि आपको विवाह की तरफ डिसीजन लेना है।
इस माह आपके यात्रा की संभावना बनी हुई है, वो यात्रा विदेश की भी हो सकती है। इसके साथ साथ विद्यार्थियों के लिए भी समय काफी अच्छा बना हुआ है। 26 अगस्त के बाद की सावधानी मैं आपको बता दूँ कि मंगल छठे भाव को छोड़कर सप्तम में जाएँगे और वहाँ से उनकी दृष्टि आपके वाणी भाव पर होनी है। वाणी भाव पर मंगल जैसे ग्रह की दृष्टि वाणी को कटु बनाती है। 26 अगस्त के बाद किसी से भी कोई बात करें, लड़ाई झगड़ा बिल्कुल ना आप करें, बिल्कुल पोलाइटली बात करें। आपके मुँह से कोई ऐसी बात ना निकल जाए कि लड़ाई झगड़ा हो जाए। वैसे धनु राशि के जातकों की आदत नहीं होती लड़ाई झगड़ा करने की, लेकिन जब वाणी कटु हो जाती है तो सामने वाले को आपकी सही बात भी बुरी लगने लगती है। इसके अलावा 26 अगस्त को जो शुक्र कन्या राशि में प्रवेश करके केतु के संयुति बनाएँगे तो दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग आने की संभावना है, क्योंकि शुक्र दाम्पत्य सुख के कारक ग्रह है। इसके अलावा दशम दशम भाव आपके ससुराल पक्ष से संबंध रखता है, तो घर की जो ससुराल पक्ष की स्त्रियाँ हैं, आपकी जेठानी या आपकी नंद या आपकी सास वगैरह, उनसे किसी प्रकार के मतभेद की संभावना बनती है 26 अगस्त के बाद। यानी कुटुंब से जुड़े मामलों में सावधानी, कोई वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। तो ओवरऑल ये स्थिति है कि माह के आरंभ में तो आपको लगेगा यार कुछ ऐसा हो ही नहीं रहा, सब कुछ रुका रुका चल रहा है, लेकिन 16 अगस्त के बाद चीज़ें आपके लिए बदलेगी और आप कैरियर से जुड़ा कोई भी डिसीजन लेना चाहते हैं तो 16 अगस्त के बाद लीजिए, भाग्य का आपको साथ मिलेगा। और आप जो भी डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई डील करना चाहते हैं, व्यापार में आपने कुछ सोचा हुआ था, तो वो सब करने के लिए आपके लिए समय अच्छा है। स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा क्योंकि लग्नेश भी छठे भाव में है और और 15 अगस्त तक सूर्य भी अष्टम में है। अब हम देखते हैं कि धनु लगन व धनु राशि के लिए इस माह की शुभ तिथियाँ कौन सी है, जब वो कोई काम करना चाहें तो आपके लिए शुभ रहेगा। ये गोचर चंद्रमा के आधार पर है। चंद्रमा हमारा मन का कारक है। जब चंद्रमा हमारा अच्छा होता है उस समय हम कोई काम करते हैं तो हमें सफलता मिलती है। तो इस माह की शुभ तिथियाँ हैं एक व दो अगस्त, आठ व नौ अगस्त, दस व ग्यारह अगस्त, बारह व पंद्रह अगस्त, सोलह व सत्रह अगस्त, बीस व इक्कीस अगस्त, छब्बीस व सत्ताईस अगस्त। कि आपको कोई भी डिसीजन लेना है, कोई भी महत्वपूर्ण काम करना है, किसी से मुलाकात करनी है, कोई इंटरव्यू देना है, व्यापार में कोई काम करना है, कोई यात्रा करनी है, इन तिथियों का ध्यान रखें। अब आप, मैं आपको इस माह के सावधानी के दिन बता रही हूँ जब चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां होगा। चंद्रमा जब चौथा, आठवां, बारहवां होता है तो हमारा मन परेशान रहता है और जब मन परेशान रहेगा तो आपके डिसीजन गलत हो सकते हैं। तो इसलिए इन तिथियों पर भूल के भी कोई महत्वपूर्ण काम ना करें और किसी भी प्रकार के वाद विवाद, लड़ाई झगड़े से चल बचें और वाहन वगैरह सावधानी से चलाएँ। तो सावधानी के दिन है तीन व चार अगस्त, पाँच व तेरह अगस्त, चौदह व बाईस अगस्त, तेईस व तीस अगस्त व इक्कीस अगस्त। तो दर्शकों, मेरा ये मानना है कि आप थोड़ा सा संभल के चलें, क्योंकि धनु लगन के जातक थोड़े से स्ट्रगल करते दिखाई दे रहे हैं कि उनका लग्नेश ही इस समय छठे भाव में चल रहा है, लेकिन जैसे ही नौ अक्टूबर 2024 को देवगुरु बृहस्पति वक्री होंगे, वो आपके पंचम की तरफ जाएँगे, तो आप देखेंगे धनु लगन व धनु राशि के लिए नौ अक्टूबर से लेकर और तीन फरवरी 2025 तक कैरियर में काफ़ी ग्रोथ दिखाई देगी, कैरियर में काफ़ी नए अवसर मिलेंगे। और अगर आपको काम में कोई परेशानी चल रही है तो उपाय के तौर पर आप हर गुरुवार को किसी भी पीली वस्तु का दान कर सकते हैं। वो पीला कपड़ा हो सकता है, हल्दी हो सकती है, चने की दाल हो सकती है। आप हर गुरुवार को भीगी चने की दाल गाय को भी खिला सकते हैं। और जब तक गुरु खराब चल रहा है गाय को रोटी जरूर दीजिए। और अगर आपको लगता है कि हमारे किसी विशेष कार्य की सिद्धि होनी है तो आप तीन गुरुवार को किसी विवाहिता स्त्री को सुहाग सामग्री भी दे सकते हैं, साड़ी, चूड़ी, बिंदी, काजल वगैरह। तो तीन गुरुवार लगातार किसी सुहागन स्त्री को अगर आप सुहाग सामग्री भी देते हैं तो उससे भी गुरु की रेमेडी हो जाती है। और इस गुरु के नेगेटिव अवधि के दौरान अगर आप किसी विशेष कार्य की पूर्ति करना चाहते हैं तो आप हर पूर्णमासी को भगवान सत्यनारायण की कथा भी अपने परिवार के साथ कर सकते हैं, वो भी देवगुरु बृहस्पति का बहुत अच्छा उपाय है। तो दर्शकों, मेरा वीडियो था कि धनु लगन व धनु राशि के लिए अगस्त माह कैसा जाने वाला है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।